करेंगे बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक को जो कि MCO 5 से रिलेटेड है और आपको ये कुशन का एंसर जब आप देखोगे समझोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा ठीक है तो लेक्षिर स्टार्ट करते हैं बिना समय बरबात कि उसके पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लिजिए और बेल अके अंदबा दिए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे प पर रशाएंगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे पहला प्रस्राइब करेंगे पर लिजए और बसक्राइब हें तो सबसे पहला पॉइंट एपने स्क्रीन का उस्क्राइब आप ऐसे ऐसे अर्थ क्राइब करेंगे जोर 16th mlakah्ता वूंचल आपएर और बूशल आप पढ़ेर और रही मिज्डिक्षिपा तहुद फिर होती है जो कि सिर्फ एक industry में काम नहीं कर रही होती है बहुत सारी industries में काम कर रही होती है यहां पर example दिया हुआ है यहां ठीक तरीके से लिखा हुआ नहीं है बट यह L&T L&T Larson and Turbo HLL का आपने नाम सुना होगा PNG का आपने नाम सुना होगा PNG जिसके बहुत सारे शैंपू आते हैं हमें पता नहीं रहता है बहुत सारी प्रोडाक्ट्स हैं सारे कंपनी इसके अगर आप ठीक से ध्यान दोगे प्रोड़क के पीछे तो आपको पता चलेगा इनका इंडस्ट्री है वो डिफ्रेंट डिफ्रेंट है न वो इसके क्सी एक चीदिम précéd dialogue तो मतलब यह ओगया कि इसों के आपको कörtछे नहीं करेंघदा की नहीं पर जिए और दूसरा कि यहां पर बोला ला रहा है कि inflation has distorted balance sheets in the sense that financial statements do not account for inflation which implies that they do not present the real picture of the scenario. यहाँ पर inflation की बात की जा रही है, आपको साथ पता नहीं होगा बड़ इंफलेशन को एक silent killer बोला आता है है हमारी income का हमारी जो भी income होती है गैघट औस आपने go आपो पांचिल्याग कर साल में वही पिष्ट्रेशन जो कि बड़ बड़ के बहुत जाद हो गया है तरीके से जो भी पैसे आपने कमारें जो बी इंटरेश्ट की उसको बिगार देता है, in this sense that financial statement do not account for inflation, और इसी कादर जो financial statement होते हैं, उसमें हमें inflation का पता नहीं चल पाता, क्योंकि हम वहाँ पे सिर्फ, you know, accounts को measure कर रहे होते हैं, accounts के amounts होते हैं, उनको लेकर रहे होते हैं, लेकिन inflation का उसके उपर क्या असर पड़ता है, उसके उपर हम कभी ध्यान जैसे कि मैं चोटा से example, आगर आपको दूँ तो एक time पे जो जमीने हुआ करती थी, वो तक्वीबन, you know, 12,000 रुपए कठा भी विखती थी, लेकिन अभी के time पर जमीनों की बात करो, तो आप 3, 4, 5, 10,000 रुपए कठा दे बिखती हैं, तो यह ऐसा क्यों हुआ है, इसलिए क्योंकि inflation बड़ा है, लोगों का खर्च बड़ा है, लोगों का income धीरे धीरे बड़ा है, और खर्च यह कुछ जादा ही speed से बड़ा है, जिसके कारने से prices का increase होना, like एक आम बात हो गई अभी की time पर, तो inflation एक बहुत ही बड़ा reason है, जिसके कारने से ratio analysis जो है, ठीक तरीके से काम नहीं कर पाता, however, not so high inflation, it would not affect the analysis much, लेकिन अगर inflation बहुत ज़्यदा high नहीं हो, तो यह analysis को एक तर्के से बहुत ज़्यादा नुफसान नहीं पहुचाता, but हाँ, inflation is a kind of thing which, you know, distort the ratio analysis of balance sheet, है न, तीसरा point हम कर लेते है, seasonal factors can greatly influence ratios, जो seasonal factors होते हैं, वो भी ratio को बहुत ज़्यदा influence कर सकते हैं, hence, you should make sure that you control the seasonal differences, आपको ये make sure करना पड़ेगा, कि आप जो seasonal differences, आप उसको control करो, कैसे करो, देखते हैं, better would be to perform the ratio analysis on a quarterly basis, to get the complete picture for the whole year, जिसमें एक ही तरीका है, कि आपका साल है, उसको आप तीन भाग में, चार भाग में बाहर दो, quarterly आप कर दो, तीन-तीन महीने क आपको अपना ratio analysis का जो balance sheet है, वो आपको त्यार करना चाहिए, आपको एक साल का अगर आप whole करोगे, तो seasonal changes हो रही है, जो seasonal differences है, आप उसको एक तरीके सा account में नहीं ले पाओगे, और ये तभी possible है, जब आप तीन महीने का आपका अपना, जो है, you know, span रखोगे, और profit को निक चाहना चाहते हो, with the effect of seasonal factors है, तो ratio analysis का ये एक और limitation हो गया, चौथा point है, with the kind of accounting scams breaking everyday, अभी हाली में आपको पता चला होगा की, SBI तक्रीबन 11-12 बैंकों में AGB नाम की एक कंपनी थी, जो की गुजरात की कंपनी है, उसमें तक्रीबन 22,847 क्रोड रोपा का गुटाला कर दिय ये पता लगाना मुश्किल नहीं होगा कि window dressing की जाती है, चीजों को बढ़ा चढ़ा के दिखाया जाता है, उसके बदले पैसे आटे जाते हैं, और बात में जागा कि पैसे जो है, जब बरबात हो जाते हैं, तो पता चलता है कि company तो एक shell company है, company actual में exist ही नहीं करती है, small investors होते हैं, उनका इन सब चीजों के ऊपर बहुत जादा control नहीं होता, उनको तो पैसे आपने invest करने होते हैं, तो वो इन सब चीजों के ऊपर बहुत जादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन जब भी आप ऐसा कोई चीज कर वे हो, तो आपको बहुत ध्यान देने की जो रहत होता है, तो इस तरह की चीजों के ऊपर भी आपको ध्यान देना बहुत जादा important है, whenever you are talking about the ratio analysis है, क्योंकि यही एक तरह के से limitations भी बन जाते हैं, ratio analysis का, पांचवा point है, it is quite possible that different companies with the industry may use different accounting practices which would make it difficult to compare the two companies है, तो यह different companies होते हैं, तो हो सकता है, different accounting techniques, different accounting practices के इस्तमान करें, इसके का possible नहीं होता हो पाता है, आप दो companies के बीच में, you know, comparison कर पाऊ, तो in that case, initial analysis एक तरह के का, यहाँ पे इसका limitation है, in this situation, it should not be, it should be made that, sure that the changes are accounted for and made for, that it would not affect the analysis, तो यहाँ पे एक तरह का situation क्रिएट करना पड़ेगा, एक तरह का महौल आपको बनाना होगा, यह जो सारे चीज़ें ह है, उसके कारण से जो differences पैदा हो रही है, उसको आपको, you know, analysis को उपर affect नहीं होने देना है, उस चीज़ को करने के लिए भी आपको बहुत सारे measures, जो है, लेने पड़ेंगे, च्रथा number point हम कर लेते हैं, it could also be possible that different companies may use different fiscal years, यह भी possible है, definitely, कोई calendar year maintain कर रहा है, कोई, you know, कोई financial year maintain कर रहा है, किसी का fiscal year दूसरे किसम का है, किसी का fiscal year दूसरी किसम का है, यहाँ पर companies जो है, different different fiscal years का इस्तमाल करती है, fiscal मतलब आपको जो साल होगा, fiscal year मतलब जो भी आपका surplus या deficit का base होगा, आप उसको यहाँ पर fiscal year बोलते हो, say for instance, one company may use the calendar year as its account closing, while the other company may use the fiscal year, fiscal मतलब आपको financial year, in that process, care should be taken to compare the respective months or years adjusting for the differences in the counting year, जब भी आप ऐसा करते हो, तो आपको ध्यान देने की जो रख परती है, कि जब भी आप compare कर रहे हो, तो आप जो respective months है, आप उनके बीच में comparison करो, आप अगर January का comparison मार्स से करोगे, तो दिक्कत होगी, आपको January का comparison January से ही करना पड़ेगा, तो य ratio को distort कर सकता है, कैसे कर सकता है, देखता है, so it should not, so it should be taken into account that the companies you are comparing, have some basic similarities, तो आपको इस बात में ध्यान देने की जो रहते है, जो भी companies का comparison कर रहे हो, उन सब के बीच में कुछ similarities होनी चाहिए, है न, the longer the company had stayed in the business, the ratio would have quite different from the new and trans in the same industry, तो यह तो बहुत ही simple सी बात है, कोई लोगों को बारोसा जल्दी नहीं होता है, तो वहाँ पे लोगो कम खरीता है, तो वहाँ का ratio different होगा, वही बात यहाँ भी बोली जारी है, कि जब भी आप companies का comparison करो, या फिर ratio analysis करो, तो आपको यह ध्यान में रखना होगा, कि आपको company का age group है, जो आपका age है company का, उसको भी आपको ध्यान में रख करके काम को करना होगा, such factors have to be accounted for, so इन सारे factors को भी आपको accounted करने की जुरत होती है, ध्यान देने की जुरत होती है, आठवा number point कर लेते हैं, however, there is also possibility that innovation and aggressiveness may lead to bad ratios, है ना, तो जब आप, you know, possibility बहुत ज़्यादा हो जाती है, जब आप innovation और aggressiveness बहुत ज़ होते हैं, so one should not blindly depend on the numeric ratio figures, तो आपको एक तरीके से अंधावन करके जो है, किसी भी numeric ratio figure के ओपर ध्यान देने की जुरत नहीं होती है, आपको sometimes logically or reasonably सोचना होता है, but try to understand why the company has bad ratios in a particular year, तो आपको इस चीज में बहुत ही ध्यान पूर्वा की सोचने की जुरत परती है, कि किसी तरीके से उसको जज नहीं कर पा रहे हो, तो यह भी एक issue हो जाती है ratio analysis में, नौवा number जो point है, there could also be possibility that the benchmark used for analyzing the ratios may not be appropriate, तो यह तो बहुत ही common अगर आप benchmark का इस्तमाल कर लोगे, तो आपका जो ratio है वो भी appropriate नहीं आपाएगा, आपका result है वो भी गलत आएगा, आप decision making में गलती करोगे, आप बहुत सारे लिखकते हैं आपको एक तरीके से जहनी पड़ेंगे, तो यहाँ पर possibility होती है, कि आपको जो benchmark अगर आप उसको निकालने की कोशिश कर रहे हो, आप अपने desirable target direction निकालने की कोशिश कर रहे हो, तो वहाँ पर आपको जो है निराशा हाथ लगे कि क्योंकि आप वहाँ पर industry का average निकाल रहे हो, जबकि हर एक company एक दुसरे सा अलग अलग होती है, age group यहाँ पर एक factor है, fiscal year यहाँ पर factor है, बह भी very rough approximations, क्योंकि industry average जो होता है, वो बहुत ही rough approximation होता है, वो बहुत ही average होता है, वहाँ पर exact कुछ नहीं होता है, तो वहाँ पर जो आपको ध्यान देने के जुरत है, यह problem आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, the other downside of the ratio analysis is that ratio should not be interpreted one way, easy higher ratio may only be better up to a point, है नहाँ पर जो बात ब जूब ही जो, यह है, जो downside ratio analysis का वो यह भी है, कि आपको ऐसा नहीं है कि जब भी आप interpret करो, तो आप one way interpret करो, जब ही आप interpret करें, ratio analysis कर रही होता, आपको दोनों तरहम से ध्यान देने की ज़रत पड़ती है, अगर आप सिप एक तरफ से ध्यान दोगे, तो सही नहीं होगा, आपको किसी एक पॉइंट तक ही आपको सिरफ इसमें सही जो है रिजल्ट मिलेंगे उसके बाद से आप गलती करने लग होगे so one should not assume that this will hold gold in future तो आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि आप जो अभी कर रहे हो वहीं in future जागर के भी वही साही चीजा होने बाली हो आपको इसरे डिजन गरने होती है इसका मतलब यह कतर ही नहीं है कि आपको 204 में भी 10% profit margin होगा तूंकि यह different हो सकता है क्या है वह बहुत सारे factors है जिसको आपको दिखनेनी की जोरत है आपको आपको यह वीडियो काफी पसंद आया होगा पसंद आया रही तो प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करो मिलते हैं अगले वीडियों के अपना ख्याल रखो बाइ थैंक यू